Hello friends, मेरा नाम सी ए RAJENDRA ARORA है और दोस्तों आज हम इस वीडियो में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंफ्यूजन के बारे में बात करेंगे। बहुत सारे मुझे फोन आए दोस्तों कि क्या कल एक फरवरी दो हज़ार उन्नीस से नाइन ब्रैकेट फोर का रिवर्स चार्ज दोबारा से Applicable हो रहा है। हमने इसको एनालाइज किया और हमने सोचा कि एक वीडियो के माध्यम से अपने सारे व्यूअर्स को ये क्लैरिफाई करें कि ये कंफ्यूजन क्या है और इसका सोल्यूशन क्या है। दोस्तों आप सबको मैं थोड़ा सा हिस्ट्री हिस्टोरिकल डाटा आपके साथ शेयर करूंगा। एक जुलाई दो हज़ार सत्रह जब ये कानून बना, section nine sub section four C G S T act दो हज़ार सत्रह में एक प्रोविजन है जिसमें लिखा है कि अगर रजिस्टर्ड रेसिपिएंट किसी भी अनरजिस्टर्ड सप्लायर से गुड्स और सर्विसेज खरीदेगा तो उसको रिवर्स चार्ज में कंपलसरीली टैक्स देना पड़ेगा। नोटिफिकेशन आई आठ बटे दो हजार सत्रह, एक जुलाई दो हजार सत्रह से ऑपरेशनल थी। उसमें कहा कि पूरे टैक्स से एग्जेम्प्ट है लेकिन पांच हजार से एक्सीड ना करता हो। इसका मतलब पांच हजार रुपए तक की एग्जेम्पशन थी और उससे ऊपर टैक्सेबल था। अब ये नोटिफिकेशन आठ बटे दो हजार सत्रह चेंज हुई तेरह अक्टूबर दो हज़ार सत्रह को, जब हमें यह समझ में आया कि भाई उन्होंने ये प्रोवाइजो हटा दिया है कि पांच हजार से ऊपर टैक्सेबल है। तो पांच हजार से ऊपर जब प्रोवाइजो हट गया इसका मतलब पूरा का पूरा ही एग्जेम्प्ट है। तो तेरह अक्टूबर दो हज़ार सत्रह को हमें समझ में आया कि वो reverse charge nine bracket four इकतीस मार्च दो हज़ार अठारह तक सस्पेंड कर दिया गया है, हमें पेमेंट नहीं टैक्स की रिवर्स चार्ज में करनी इकतीस मार्च। फिर अगली नोटिफिकेशन आई तेईस मार्च को, जिसमें उन्होंने कहा भी इकतीस मार्च को एक्सटेंड करके हम तीस जून दो हज़ार अठारह कर रहे हैं। फिर अगली नोटिफिकेशन आई उनतीस जून को, तीस जून से पहले उन्होंने कहा कि तीस जून की डेट को हम कर रहे हैं तीस सितंबर दो हज़ार अठारह, मतलब सस्पेंशन होगी तीस जून दो हज़ार अठारह तक। फिर अगली नोटिफिकेशन एक और आई बाईस बटे अठारह छह अगस्त को, जिसमें उन्होंने कहा कि भी ठीक है तीस सितंबर दो हज़ार अठारह से बढ़ाकर हम उसको तीस सितंबर दो हज़ार उन्नीस कर रहे हैं। इसका मतलब जो नाइन ब्रैकेट फोर की ऑपरेशन है वो तीस सितंबर दो हज़ार अठारह तक, तीस सितंबर दो हज़ार उन्नीस तक सस्पेंडेड है, मतलब तीस सितंबर ये साल जो तीस सितंबर दो हज़ार उन्नीस तक सस्पेंडेड है। अब यहां तक तो हमें क्लैरिटी है, कंफ्यूजन कहां से आई? एक बटे दो हजार उन्नीस सेंट्रल टैक्स रेट उनतीस जनवरी को एक नोटिफिकेशन आई जिसमें उन्होंने लिख दिया कि भाई आठ बटे दो हजार सत्रह जो ओरिजिनल नोटिफिकेशन थी जिसमें पांच हजार रुपए तक एग्जेम्प्ट है और उससे ऊपर टैक्सेबल, मतलब रिवर्स चार्ज का ऑपरेशन होगा, उस नोटिफिकेशन को ही रिसिंड कर दिया। इसका मतलब ये हो गया है कि नाइन ब्रैकेट फोर रीअप्लाई हो गया, रीइंफोर्स हो गया एक फरवरी दो हज़ार उन्नीस से। अब कंफ्यूजन यही है कि क्या नाइन ब्रैकेट फोर कल से एक फरवरी दो हज़ार उन्नीस से रीइंफोर्स हो गया, री ऑपरेशनल हो गया, इसको समझने के लिए हमें एक्ट में दोबारा जाना पड़ेगा। अब एक्ट में जब हम गए तो हमने देखा कि भाई amendment C G S T amendment act दो हज़ार अठारह की ऑपरेशनल डेट है एक फरवरी दो हज़ार उन्नीस, मतलब कल से वो एक्ट भी अमेंडमेंट एक्ट भी अप्लाई हो जाएगा। हमने देखा कि क्या नाइन ब्रैकेट फोर को अमेंडमेंट एक्ट में चेंज किया है, तो देखा कि हाँ नाइन ब्रैकेट फोर को अमेंडमेंट एक्ट में बिल्कुल ही सब्स्टिट्यूट कर दिया है, पूरा का पूरा प्रोविजन ही नया ला दिया है। उस प्रोविजन की क्या कहानी है? प्रोविजन कहता है कि ये जो नाइन ब्रैकेट फोर है जो कि रजिस्टर्ड रेसिपिएंट अनरजिस्टर्ड सप्लायर से गुड्स और सर्विसेज खरीदता है, वो लगेगा स्पेसिफिक क्लास ऑफ पर्संस पे और स्पेसिफाइड गुड्स एंड सर्विसेज पे, जो कि नोटिफाई होगा सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा on the recommendation of the council. इसका मतलब ये हो गया कि नाइन ब्रैकेट फोर ऑपरेशनल है, लेकिन किस पर लगेगा? Notified class of persons and notified specific goods और सर्विसेज। वो नोटिफिकेशन अभी तक नहीं आई है दोस्तों। एक फरवरी से कानून दोबारा जिंदा हो गया है, लेकिन जिंदा होने के लिए नोटिफिकेशन लानी है, क्लास ऑफ पर्संस बताने की कौन कौन से रेसिपिएंट्स को रिवर्स चार्ज में टैक्स देना होगा और किन किन गुड्स एंड सर्विसेज पर रिवर्स चार्ज में टैक्सेबल टैक्स देना होगा। इसका मतलब कल से एक फरवरी दो हज़ार उन्नीस से ये रिवर्स चार्ज अभी Applicable नहीं है, बशर्ते सरकार on the recommendation of the G S T council, on the recommendation of the G S T council का मतलब है कि जीएसटी काउंसिल की मीटिंग होगी, वो रिकमेंड करेगी, तब सेंट्रल गवर्नमेंट उसको नोटिफाई करेगी। जब भी मीटिंग होगी ये रिकमेंडेशन आएगी, नोटिफिकेशन आएगी और ये नाइन ब्रैकेट फोर Applicable हो जाएगा। दोस्तों दोस्तों ये कंफ्यूजन हमने आपको क्लियर किया। रिवर्स चार्ज कल से Applicable अभी नहीं है जब तक कि separately class of persons, goods and services notify नहीं होते। आप मुझे पूरी आशा है कि उम्मीद है कि आपको ये वीडियो यूजफुल लगी होगी और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you very much friends.